Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आप सभी का स्वागत है मैथ्स बूस्टर classes में। आइए डिस्कस करते हैं कुछ बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चंस आज की क्लास में। सभी मित्र जो जुड़ चुके हैं सभी को नमस्कार। आपके सामने स्क्रीन प्रेजेंट हो रही होगी और आइए आज की क्लास यहीं पर स्टार्ट करते हैं। क्लास में हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जैसे पहले भी लेते आ रहे थे, आज भी हम डिफरेंट डिफरेंट चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेंगे। तो आज हम जो टॉपिक उठा रहे हैं उसका नाम है एरिया अंडर कर्व। आज हम एरिया अंडर कर्व यानी वक्रों के मध्य का क्षेत्रफल हम कवर करेंगे। ओके, तो देखिए पहला क्वेश्चन हम आपके सामने ले रहे हैं। पहला क्वेश्चन है हमारे पास में है, फर्स्ट क्वेश्चन लिखिए सभी लोग, क्वेश्चन नंबर वन, इंटीग्रेशन जीरो से लेकर के 1.5 x square d x, zero से लेके 1.5 greatest integer of x square का डी एक्स। देखिए क्या है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर लगा हुआ है और आपको पता है कि कोई भी ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन जो होता है वो इंटीजर पर ही टूटता है, मतलब उसका आंसर क्या होता है, इंटीजर टूटा करता है। अब आप यदि ज़ीरो से लेकर के, क्योंकि x की वैल्यू आपकी ज़ीरो से लेकर के कहाँ तक जा रही है, 1.5 तक जा रही है, तो ज़ीरो से लेकर 1.5 तक में x का स्क्वायर क्या होगा, एक तो ज़ीरो होगा और यहाँ पर क्या हो जाएगा, 2.25 हो जाएगा, और यहाँ पर बीच में यकीनन कहीं ना कहीं पर वन आएगा, तो यहाँ पर जो स्क्वायर बीच में वह मतलब ज़ीरो से लेके 2.25 हो गया, मेनली ये याद रखिए। अब यदि आप ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स स्क्वायर लेते हैं तो देखिए ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या टूटेगा, एक तो ज़ीरो टूटेगा, एक तो बीच में वन टूटेगा और एक 2.25 का टू टूटेगा। तो ये सारी चीज़ें हमारी जो हैं as a greatest integer function यहाँ पे हमें मिलेंगी। ठीक है, अब आप देखिए महत्तम पूर्णांक फलन जिसे हम इंग्लिश में ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन बोलते हैं, ये कैसे टूटेगा। तो सबसे पहले एक लिमिट चलेगी ज़ीरो से लेके वन तक, क्योंकि ज़ीरो से लेके वन तक वन का स्क्वायर बनेगा, और आप लिख दीजिए ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स का स्क्वायर। देन क्या होगा भाई साहब, वन से लेकर के रूट टू, रूट टू क्यों हो रहा है, क्योंकि रूट टू का स्क्वायर ही टू बनेगा, और टू के बाद टू पॉइंट टू फाइव। ओके, तो यहाँ पे भी ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स का स्क्वायर डी एक्स, मैं डी एक्स इस पे नहीं लिख पाया, लिख दीजिए आप लोग। एंड फाइनली यहाँ पर पे आएगा रूट टू से लेकर के टू सॉरी कितना था? One point five one point five और ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स का square. Okay, greatest integer x का स्क्वायर। यहाँ पर मुझसे एक मिस्टेक हुई है, यहाँ पे दो पे तो मैंने एक पे स्क्वायर मैंने अंदर लिख दिया था, एक पे मैंने बाहर लिख दिया दोनों पे, तो ये भी अंदर कर दीजिए और ये भी अंदर कर दीजिए, क्योंकि यदि बाहर हो गया तो पूरा का पूरा क्वेश्चन ही चेंज हो जाएगा। अब आइए मित्रों करते हैं, ज़ीरो से लेकर के वन तक कोई भी वैल्यू का ग्रेटेस्ट इंटीजर रखिए, एक्स रखिए, एक्स का स्क्वायर कर देंगे तो वो ज़ीरो वन से पहले ही आएगा और जिसका ग्रेटेस्ट इंटीजर निकलेगा ज़ीरो, तो ये पूरा का पार्ट, पूरा पार्ट कितना हो गया? ज़ीरो। वन से लेके रूट टू, वन से लेके रूट टू, तो ये कितना है? रूट टू का स्क्वायर से थोड़ा सा कम, क्योंकि वन और रूट टू के बीच की चीज़ें आपको रखनी है। तो बताइए कहाँ पर टूटेगा, तो रूट टू कितना होता है? One point four one four, समझिएगा इसको। तो रूट टू होता है one point four one four, but आपको रूट टू रखने की परमिशन नहीं है। रूट टू के पहले सॉरी रूट टू का स्क्वायर टू होता है, तो रूट टू के स्क्वायर से थोड़ा सा कम 1.999 भी आप ब्रेक करेंगे तो किस पे टूटेगा? वन पे टूटेगा। तो ये कितना आ जाएगा? ये बन जाएगा हमारे पास वन और लिमिट बन जाएगी, ये dx चलेगा और यहाँ से वन से लेकर के रूट टू, और यहाँ पर कितना आ जाएगा देखिए, रूट टू है, वन पॉइंट फाइव है, तो इसका जो इंटीजर बनेगा वो कितना बनेगा इस चीज़ को समझिए आप। चलिए मैं इसको एक्सपेरिमेंटली प्रूफ कर देता हूँ। यहाँ पे अगर आप 1.5 रखते तो 1.5 का स्क्वायर कितना बन जाता? 2.25, और 2.25 का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या निकल करके आता? 2, तो यहाँ पर 2 निकलेगा और ये dx चलेगा। और लिमिट कितनी चल रही है? लिमिट हमारी चल रही है रूट टू से लेकर के 1.5। ओके, अब चलिए सोल्यूशन का वक्त आ चुका है यहाँ पे। तो ज़ीरो है ये, वन का इंटीग्रेशन कितना होता है? एक्स होता है, लिमिट कितनी लगेगी? वन से लेके रूट टू प्लस टू है, डी एक्स का इंटीग्रेशन एक्स हो जाएगा और यहाँ पे लिमिट लगेगी रूट टू, ओके, एंड यहाँ पे वन पॉइंट फाइव। फाइनली आप इसको सॉल्व कर लीजिए तो पहला पार्ट कितना बन जाएगा, अपर लिमिट इसकी है रूट टू माइनस वन और प्लस टू बाहर है यहाँ पे, तो टू बाहर कर दिया, वन पॉइंट फाइव माइनस का रूट टू। तो इसके लिए थोड़ा और सिंप्लीफाई कर दें आप, तो root two minus one plus two into one point five कितना हो गया, three minus two root two. So three minus one become two and two root two minus two root two become how much, minus root two. तो इसका आंसर कितना आएगा, two minus root two is your answer. बोलते कोई दिक्कत तो नहीं है, समझ में आ गया सभी को? हेलो एवरीवन, कोई दिक्कत है क्या? देखिए अगला क्वेश्चन है हमारे पास में, क्वेश्चन नंबर टू मैं उठा रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर टू है ज़ीरो से लेकर के रूट फाइव Question number two is zero to root five और under root x d x. तो थोड़ी सी सिचुएशन यहाँ पे बदल चुकी है कि जो x की वैल्यू है ज़ीरो से लेके रूट फाइव जा रही है। तो पहले एक काम करिए, x की वैल्यू देखिए कहाँ से कहाँ जा रही है। X की वैल्यू ज़ीरो से स्टार्ट है, वन टू थ्री, ओके ज़्यादा कर दी मैंने भाई, देखिए ज़ीरो है, वन है, टू है और रूट रूट फाइव कितना होगा, टू पॉइंट समथिंग होगा, तो यहाँ पर रूट फाइव होगा। ओके, तो x की वैल्यू ज़ीरो से लेके रूट फाइव जा रही है। अब आपके पास रूट एक्स कितना आएगा ये देखो, तो रूट एक्स कितना आएगा, तो देखिए रूट एक्स ज़ीरो का ज़ीरो हो जाएगा, वन का वन हो जाएगा, ओके, एंड रूट फाइव के पहले रूट फोर आएगा, रूट फोर का रूट कितना आएगा, टू आएगा। और यहाँ पर जो है <clears throat> थोड़ी सी गलती यहाँ हुई है कि मैंने x की वैल्यू रूट फाइव दे दी है, x की वैल्यू फाइव कर लीजिए। मैंने क्वेश्चन अभी चेक किया, x की वैल्यू कितनी है, फाइव है, तो x की value two three four and five. तो x का रूट कहाँ पर टूटेगा, ज़ीरो पर बनेगा, एक वन बनेगा, एक टू बनेगा, ओके, फोर का रूट टू हो जाएगा और लास्टली फाइव का रूट कहाँ पर टूटेगा, रूट फाइव। और अब आपको चाहिए है ग्रेटेस्ट इंटीजर का स्क्वायर। तो देखिए मैं क्या कर सकता हूँ, एक तो ज़ीरो से लेकर के वन तक ब्रेक कर दीजिए, greatest integer root of x plus one से लेकर के फोर का जो रूट निकल रहा है वो रूट टू निकल करके आ रहा है। सो एक जन बन जाएगा वन से लेके फोर रूट एक्स का ग्रेटेस्ट इंटीजर, ओके, एंड एक क्या बनेगा, एक बनेगा अंडर रूट ऑफ एक्स का ग्रेटेस्ट इंटीजर एंड ये बनेगा फोर से लेके फाइव। कंप्लीट हो चुका है हमारा क्वेश्चन। देखिए ज़ीरो से लेकर के वन तक में जो x आप कुछ भी रख दें, वन से कुछ भी रखेंगे तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर कितना टूटेगा, ज़ीरो टूटेगा, ओके, प्लस आप वन से लेके फोर के बीच में कोई भी नंबर ले लेंगे उसका रूट कितना टूटेगा, वन से लेके टू के बीच में आएगा, तो वन से लेके टू के बीच में आएगा यदि किसी नंबर का रूट तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर कहाँ पर टूटेगा, वन पर टूटेगा। तो वन का dx लिमिट रख दीजिए वन से लेके फोर, ओके, एंड then बताइए इसका कहाँ पर टूटेगा, इसका जो है फोर से लेके फाइव के बीच का कोई भी नंबर का अगर आप रूट लेते हैं तो टू पॉइंट समथिंग होगा, मतलब इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर कहाँ पर टूटेगा, टू पर टूटेगा, अंदर dx बनेगा, लिमिट फोर से लेके फाइव। अब आइए इसको सॉल्व करते हैं, ज़ीरो का तो ज़ीरो हो गया, वन का कितना हो जाएगा x और लिमिट हो जाएगी वन से लेके फोर, प्लस ये कितना हो जाएगा टू एक्स और लिमिट हो जाएगी कितनी, फोर से लेके फाइव। चलिए, so this will be four minus one, okay, and plus two five ज़ा टेन माइनस एट, तो फोर माइनस वन ये कितना हो गया भाई साहब, ये हो गया थ्री और ये हो गया दस में से आठ गए दो, तो इसका आंसर कितना आएगा फाइव, तो राइट आंसर इज फाइव।
चलिए ये हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं, क्वेश्चन नंबर थ्री सपोज कर लीजिए इसको। ज़ीरो से लेकर के root two x square d x. हम्म, देखिए ज़ीरो से लेकर के रूट टू, क्यों ये क्वेश्चन कर तो नहीं दिया हम लोगों ने, ज़ीरो से लेकर रूट टू नहीं किया, ओके। ज़ीरो से लेकर के रूट टू एक्स स्क्वायर का डी एक्स। अब एक चीज़ देखिए कि x की वैल्यू कहाँ से कहाँ लाई कर रही है, x की वैल्यू लाई कर रही है ज़ीरो से लेके रूट टू, तो एक्स स्क्वायर कहाँ से कहाँ लाई करेगा, एक्स स्क्वायर लाई करेगा ज़ीरो से लेकर के टू। तो आपके पास यहाँ पे सामने सामने तीन इंटीग्रल वैल्यूज़ आपको मिल रही हैं, जो फंक्शन आपका जाएगा रूट टू तक, हालांकि x की वैल्यू में। तो देखिए कैसे कैसे जाएगा फंक्शन, एक तो ज़ीरो से लेके वन तक जाएगा और फिर वन से लेके रूट टू तक जाएगा। तो ज़ीरो से लेकर के वन तक इसको तोड़िए, zero to one, okay, greatest integer x square का डी एक्स। फिर एक कहाँ टूटेगा, एक टूटेगा वन से लेकर के, देखो जो रूट टू होता है वो टू के पहले होता है, तो जीरो से लेकर के वन गए हो और वन से लेके रूट टू कितना होता है, वन पॉइंट फोर वन फोर हो गया, तो वन से लेके root two x square d x, ठीक है ना। ब्रेक कर लीजिए, देखिए जीरो से लेके वन के लिए कोई भी नंबर का कितना टूटेगा, जीरो टूटेगा, और एक्स स्क्वायर वन से लेके रूट टू के लिए किस पे टूटेगा, वन पे टूटेगा, तो वन हो गया ये, ओके, और डी एक्स हो गया यहाँ पे, वहाँ वन से लेके रूट टू, ये हो गया जीरो प्लस वन का इंटीग्रेशन एक्स और लिमिट वन से लेके root two, so your answer is root two minus one, done. चलिए ठीक है, क्लियर आ रहा समझ में। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखता हूं। अगला क्वेश्चन आपके पास में है जीरो से लेकर के टू एक्स स्क्वायर और ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स का डी एक्स, ठीक है ना। जीरो से लेकर two x square greatest integer x d x, ये आपको बताना है। तो देखिए ग्रेटेस्ट इंटीजर जो फंक्शन होगा वो आपको पता है एक तो जीरो से लेके वन बनेगा और एक वन से लेके टू बनेगा। सो आप इसको लिखिए जीरो से लेके वन एक्स स्क्वायर और greatest integer x plus one से लेकर के टू एक्स स्क्वायर और ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स का डी एक्स, ठीक।
ये dx। अब देखिए ये कैसे टूटेगा, ये तो पूरा का पूरा यहाँ पे greatest integer x first part के लिए, अगर x की वैल्यू ज़ीरो से लेके वन के बीच में है तो ग्रेटेस्ट इंटीजर x कितना ब्रेक हो जाएगा, ज़ीरो ब्रेक हो गए, तो ये पार्ट तो पूरा ब्रेक हो गया ज़ीरो, और प्लस वन से लेकर के टू ये हो गया एक्स स्क्वायर इंटू वन का डी एक्स। तो आंसर कितना आ गया इसका, एक्स क्यूब बाई थ्री, और लिमिट कितनी लगनी है यहाँ पे, वन से लेके टू। ओके, तो टू का cube eight minus one upon three, so answer कितना आ गया इसका, seven by three is your correct answer.